जैसरी कृष्ण अच्छ द्वादसों ध्याय हैं अर्जुन वाच एवं सतत्युक्ता ये भगतास्त्वाम पर्युपासते ये चाप्यक्षरम व्यक्तम तेश्याम के योगवीत महां अर्जुन बोले जो अनन्य प्रेमी भगजल पुरुवक्त परकासे निरंतर आपके बचन ध्यान में लगे रहकर आप सगुन रूप प्रमेश्वर को और दूसरे जोके अविनासी सचिजान अंदगन निराकार ब्रह्म को ही अचिस रेष्ट भाव से भजते हैं उन दोनों प जो भगजल अतिशे स्रीट सब्दा से युक्त होकर मुझे सगुन रूप प्रमेश्वर को भजते हैं वे मुझे को योगियों में अति उत्तम योगी मान्या हैं परंतु जो पुरुष इंद्रियों के समदाय को भली परकार वश में करके मन बुद्धी से परे सरव्यापी आकठनियस ग्रूप और सदा एकर स्नहने वाले नित्य अचर निराकार अविनाशी सचीदांद घन ब्रम को निरंतर एक ही भाव से ध्यान करते हैं वे संपूर्ण भूतों के हित मेरत और सब में समान भाव वाले योगी मुझे को ही प्राप्त होते हैं उन सचीदांद घन आसत चीद वाले पुर्षों के साधन में प्रिश्र मिशेश है क्योंकि देहा भमानियों के द्वारा अव्यक्त विश्यक गती दुख पुरुवक प्राप्त की जाती हैं परंतु जो मेरे प्रायन रहने वाले भग्जन संपूर्ण कर्मों को मुझे में अर्पन करके मुझ सगुन रूप प्रमेश्वर को ही अनन्य भग्तियों से निरंतर चिंतन करते हैं वजते हैं है अर्जुन उन मुझ में चित लगाने वाले प्रेमी भग्तों का मैं शिगर ही मुझे मन को लगा और मुझ में ही बुद्धी को लगा इसके उपराथ तो मुझ में ही निवास कर नहीं है यदि तुमन को मुझ में अत्र स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो है अर्जुन अभ्यास रुप योग के द्वारा मुझ को प्राप्त होने के लिए इच्छा करें यदि तुमन को मुझ में अत्र स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो है अर्जुन अ आसरी तो होकर उप्रिक्त साधन को करने में भी तू असमत हैं तो मन बुद्धी आधी परविजय पराप्त करने वाला होकर सब करमों के फल का त्याग कर। मर्म को न जानकर कियो है अभ्या से ज्ञान सरेष्ट है ज्ञान से मुझ परमेश्वर के सुरूप का ध्यान सरेष्ट है और ध्यान से भी सब करमों के फल का त्याग सरेष्ट है क्योंकि त्याग से ततकाल ही परमशानती होती है जो पुरुस्त भूतों में द्वेश भाव सर अलू है तथा ममता से रहित अंकार से रहित सुख दुखों की प्राप्ति में सम और क्षमा वान है अठात अपराद करने वाले को भी अभै देने वाला है तथा जो योगी जिरंतर संतुष्ट है मन इंद्रियों से त्रीर को वश में किये हुए है और मुझे में द्रेड प्राप्त नहीं होता तथा जो हर्ष अमर्ष बहे और देगादे से रहित है वह भग्त मुझे को प्रिय है जो पुरुष अकांक्षा से रहित बाहर भीतर से सुद्ध चत्र पक्षपात से रहित और दुखों से चूटा हुआ है वह सब आरंभों का त्यागी मेरा भग्त म कामन करता है तथा जो सुव और अशुव संपूर्ण कर्मों का त्यागी है वह भग्त युक्त पुर्ष मुझे को प्रिय है जो शुत्र मित्र में और मान अपमान में सम है तथा सर्दी गर्मी और सुक दुखा दिद्वन्दों में समय वह आशक्ति से रहीता है जो निंदा अस्तूति को समान समझने वाला मदनशीर और जिस किछी परकार से भी शरीर का निर्वा होने में सद्धा ही संतूष्ट है और रहने के स्थान में ममता और आशक्ति से रहीता है वैस्तिर वुद्धी भक्ति मानपुरुष मुझे को प्रिया है परमत जोश अद्धायक्त पुरुष मेरे प्रायन होकर उपर कहे हुए इस धर्म में अमर्त कुनिश काम प्रेभाव से सेवन करते हैं वे भक्त मुझे को अतिश्य प्रिया है हरियोम तत्चति शिरीमत भागो तकतो असुपने शुब्रम इद्धायया वेव्यक्स शाट्य को अनापृट्वार्सिद्ध क्राजिव मेरे जाया है श्रीक्षण रूमान्त झाया हो श्रीकpower कनक्र मेरे शानता कारम गुजर्ग शयनं पदमनाभम सुरेशं विश्वनारं गगन सद्रिशं मेघवर्ण सुभांगं लक्षमी कांटं कमलनायनं योगी विध्यार गम्यं बंदे विश्वुमावायरं सरवलोखाई चिनातं दिन के आकरिती अती सैसानत है जो शेष ना किसाया प्रसयान की हो है दिन की नाभी में कमल है जो देताओं के भी इश्वर और संपून जगत के आधार है जो आकाश के इस्द्रे सरवत्र व्यापत है नील में किसमा दिन का वरन है अती सैसंद्र दिन के संपून अंग है जो य नम्मरन रूप भय का नाश करने वाले हैं ऐसे लक्षनिपती कमल नेत्र भगवान से विष्णों को मैं सिर्ष से प्रणाम करता हूँ यम ब्रम्मा वर्ण इंदर रुद्र मरुट है श्तुवंती दिवेस्त वैर वैदै संग पधै कर्मोप्रिस्त इरगायां तियंग सामगा ज्याना वस्तित दगते इनमं सा पस्यांती यंग योगिनों यस्यांतमना विदूसरा सुरुणा देवा एतस्मा इनमे इस कार्था है ब्रम्मा वर्ण इंदर रुद्र और मरुद्र गण दिवेस्तोत्रों द्वार जिनकी स्तुति करते हैं सामवेद के गाने वाले अंग पध कर्म और उपनिश्णों के से इत्वेदों द्वार जिनका गायन करते हैं योगी जन ध्यान में इस्तित दिगतु है मन से जिनका द मेरी आप से हाथ जोड़कर पार्थना है आपके घर में जो बिमार हों लाचार हों चल फिर ना सकते हो आप उन्हें जुरूर शीरी मद्भवत गीता जी का पार्थ सुनाएं ताकि भगवान और प्रक्रिपा करें और और शाम की प्राप्त करें जया हो सिरी कृष्ण भगवान जया सिरी कृष्ण